हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही अनोखी सब्जी जिसको dumar कहते हैं या फिर इसको gular भी कहते हैं। अलग-अलग जगहों पर इसे अलग-अलग नाम से जानते हैं। ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ये कुछ इस तरह की होती है, आप देख सकते हैं। ये इस तरह से छोटे-छोटे हरे रंग की होती है और इसका हमें क्या करना है कि जो डंठल है उसे हम निकाल लेंगे और इसे हमें चार भाग में काटना है। चार भाग में काटने के बाद इसके अंदर इस तरह से बीज होते हैं, आप देख सकते हैं। इसके जो बीज है इन्हें हमें निकाल देना होता है। अगर बहुत छोटे वाले dumar है तो बीज को निकालने की ज़रूरत नहीं है और अगर ये थोड़े बड़े-बड़े हैं तो इनको पहले इस तरह से हम चार भाग में काट लेंगे और इसके बाद चाकू की सहायता से इसके जो बीज है इसे हम इस तरह से बाहर निकाल देंगे। काटने में ये जो है थोड़ा सा टाइट हो सकता है और स्वाद जो है इसका थोड़ा-थोड़ा कटहल के जैसा होता है। तो सभी dumar के जो बीज है इन्हें हमें अच्छी तरह से निकाल देना है क्योंकि ये खाने में अच्छे नहीं लगते हैं और अगर ये बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े होते हैं तो फिर इनके अंदर कीड़े भी हो सकते हैं, इसलिए पहले हमें इन्हें क्लीन कर लेना है। इसमें टाइम ज़्यादा लगता है तो आप चाहे तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं या फिर आप रात को इसे इस तरह से काट कर पानी में भिगो कर रख दीजिए और दिन में आप इसकी सब्ज़ी बनाइए। ये सब्ज़ी दिखने में जितनी साधारण लगती है ना, खाने में ये उतनी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे हमारे यहाँ तो dumar कहा जाता है, आप लोग इसे क्या कहते हैं आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो सभी dumar जो है इन्हें हम काट लिए हैं, तो इसके बाद इन्हें अच्छे से धोना है। तो इन्हें दो तीन बार हम साफ़ पानी से एकदम अच्छे से धोएंगे ताकि इसकी सारी गंदगी जो है वो निकल जाए और इसमें अगर थोड़े बहुत बीज जो है वो भी निकल जाए। और आप पानी का कलर देख सकते हैं, यहाँ पर पानी का कलर जो है वो एकदम लाल हो गया है। तो dumar को धो लेने के बाद अब हमें इन्हें बॉईल करना है। इसे बॉईल करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसका टेस्ट जो है वो हल्का कसैला सा लग सकता है। तो इसके लिए हम एक बड़े से बर्तन में पानी डालेंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे dumar और इसमें हम डालेंगे नमक और थोड़ी सी हल्दी भी डाल देंगे ताकि इसका कलर जो है वो सही रहे। इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक dumar जो है वो एकदम पककर पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद इन्हें हम चेक कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर चेक कर रही हूँ, एक dumar हमें लेना है और उन्हें इस तरह से हम हाथ से दबा कर देखेंगे। अगर ये सॉफ्ट हो जाए तो हम समझ लेंगे कि dumar जो है वो अच्छे से पक गए हैं। तो इसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और पानी का कलर यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर से पानी का कलर जो है वो कितना डार्क हो गया है। तो इसका जो पानी है इसे हम फेंक देंगे और dumar को हमें छान लेना है।
इसके बाद हम क्या करेंगे कि दो चार आलू हम बॉईल कर लेंगे और उनको छील लेंगे और छील कर इस तरह से हम मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। dumar की सब्ज़ी में अगर आप आलू डालते हैं तो ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आलू को इस तरह से हमें मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेना है। इसके साथ ही हम काट लेंगे प्याज। तो प्याज को इस तरह लंबा लंबा काट लेना है। प्याज हम थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे इस सब्ज़ी में और हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए थोड़े से सूखे मसाले। तो यहाँ पर है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला। तो अब हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल डालकर गरम करेंगे। तेल हम थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि इस सब्ज़ी में तेल थोड़ा ज़्यादा डलने से अच्छा लगता है। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे तेज़पत्ता और जीरा। और जीरा जब एकदम अच्छे से तड़क जाए तो फिर यहाँ पर हम डाल देंगे प्याज। साथ ही साथ इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक ताकि प्याज जो है वो जल्दी से गल जाए और प्याज को हमें एकदम अच्छे से भूनना है। प्याज जब तक गुलाबी ना हो जाए तब तक इसे हम भूनते रहेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज बहुत ही अच्छे से भून गया है। तो इसमें हम एक एक करके सभी सूखे मसाले डालेंगे। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। गरम मसाला को अभी नहीं, उसे हम बाद में डालेंगे। और सूखे मसाले जो है इनको डालकर हम 10 सेकंड तक भूनेंगे धीमी आंच में। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। और इसे डालकर हमें अच्छे से भूनना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी डाल दे रही हूँ और इस मसाले को हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है जब तक इससे तेल अलग ना होने लगे। और इसके बाद इसमें हम बॉईल किए हुए dumar को डाल देंगे। dumar को भी हम मसाले के साथ तीन चार मिनट तक अच्छे से भूनेंगे ताकि ये भी थोड़ा सा भुन जाए। यहाँ पर हम नमक टेस्ट कर लेंगे, अगर ज़रूरत हो तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक हम पहले भी dumar में और प्याज में डाले थे, इसलिए थोड़ा ही नमक डाल रहे हैं और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे आलू। तो आलू डालकर इसे हल्का सा भून लेंगे क्योंकि आलू जो है कि पहले से ही अच्छे से बॉईल हो गए हैं तो इन्हें बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस एक मिनट के जैसा भूनेंगे। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे पानी। तो ये सब्ज़ी जो है ये बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं बनती है, ये हल्की लटपटी सी बनती है, इसलिए इसमें थोड़ा ही पानी डालेंगे। और फिर यहाँ पर हम डाल देंगे गरम मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर धीमी आंच में इस सब्ज़ी को हम दो मिनट तक और पका लेंगे।
दो मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे और सबसे लास्ट में इसमें हम डालेंगे एक ऐसी चीज़ जिससे इस सब्ज़ी का स्वाद जो है वो दुगुना हो जाता है। तो इसमें हम डालेंगे घी। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच के जितना भर कर घी डाल रही हूँ। घी डालने से इस सब्ज़ी का टेस्ट जो है ये बहुत ही बढ़ जाता है। और लीजिए फ्रेंड्स, हमारी dumar या gular जो भी आप इसे कहते हैं, इसकी बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe. Thank you.